सबसे पहले तो रादे रादे जे श्री किष्णा, मैं समीर बंसल, मैंनेजिंग डिरेक्टर और सीओ बंसल क्लासिस प्रैविट लिमिटेड तो जैसा कि आप सभी लोग जानता हैं कि बंसल क्लासिस की स्तापना बंसल सरद्वारा एक जुलाई सन 1981 में रखी गई थी और आज युलाई को 42 यर्स पूरे हो गए थे और बंसल क्लासिस जैसा कि अपने अकाडमिक्स के लिए जाएना जाता है पांच दhyफ में रांग談 तू छे रारे एक levar ने रांग टी और हर तरह की सिंगल डिजिक रांग बंसल क्लासिस दे चुका है अब तक तो जैसा कि बच्चों आप जानते हैं कि mathematics एक बहुत important subject है और एक सब्जी वाले को भी calculation अपनी strong रखनी पड़ती है even you know आप चाहें IT graduate हो जाएं या किसी भी शेत्र में हो maths एक बच्चे की strong होनी चाहिए बंसल क्लासिस 10th moving 11th बच्चों के लिए जो बंसल open opportunity scholarship test जो की boost के नाम से जाना जाता है उसके दो phase already ले चुका है और तीसरा phase 25 फरवरी को है और चौथा phase 17 मार्च को है तो एक चोटी सी important information थी जो मैंने सोचा आप लोके संग साजा करूँ कि जो लोग 10th moving 11th और IIT stream opt करना चाहते हैं वो बंसल open opportunity scholarship test boost 25 फरवरी को जरूर दें इवन ये test जो है ये उन बच्चों के लिए भी है जो अपना field medical opt करना चाहते हैं क्योंकि अब बंसल क्लासिस कोटा में सरफ IIT जेहिनी medical की भी coaching लेता है बट आज मैं किसी और चीज के लिए आपके सामने उपस्तेत हुआ हूँ ये इतियास तो बंसल क्लासिस का आप सभी लोग जानते हैं बट काफी दिनों से मैं 10th क्लास के बच्चों से मिल रहा था और 10th क्लास के बच्चों के बीच में रूबरू मैंने काफी बाते करें और रूबरू होकर मैंने एक चीज जानी कि हमारे 10th क्लास के बच्चे आज भी मैट से पैनिक हैं तो मैं एक बहुत ही इंपोर्टेंट कोर्स उन बच्चों के लिए लेके आ रहा हूं जो अभी 10th क्लास में हैं मैट के लिए और बोर्ट का एक्जाम देंगे बट उस फीचर को बताने से पहले मैं एक बहुत ही इंपोर्टेंट परसन जो कि हमार मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट में भी रिसेंटली जॉइन किया है खुद आईटी ग्राजुएट है और इस शिक्षा के शेत्र में उनको 21 साल हो गए और एक सबसे अच्छी बात है कि हो बंसलाइट है बंसलाइट सर से पढ़े हुए हैं 1999 में उन्होंने आईटी निकाला आईटी गुहाटी के प्रड़क्ट है बंसलाइट है और एक बहुत वास्ट एक्सपिरियंस मैट्स में रखते हैं तो उन्हीं की जवानी मैं चाहूंगा कि आपको सुनाओं कि जो एक दसभी क्लास के बच्चों के लिए हम कोर्स लेके आएं वो है क्या तो मैं चाहूंगा अर्विन सिंग सर आईए आपको आपको बहुत बहुत स्वाधत है और अर्विन सिंग सर के बारे में जितना भी बोला जाया उतना कम है मैंने आपको एक छोटी सी इंफॉरमेशन अर्विन सर के बारे में बताएं कि अर्विन सर बंसलाइट भी हैं बंसल सर से भी पढ़े ह और इस शिर्षा के शेत्र में 21 साल इनको हो चुक है're बंसल फैमिली और हम चाहेंगे इस कोर्स के बारे में जो 10th क्लास के बच्चों के लिए हम एक शांदार कोर्स लेके आ रहे हैं उसके बारे में आप ही बताएं थेंकि जर। पूरा अच्छे से रिव्यू करकर किस प्रकार के सवाल आते हैं कैसे पूछे जाते हैं किस प्रकार का content पूछा एता एक marks के question दो marks कोशन चार marks पांच marks पूरा content करके we have come with one short revision program इस program के अंदर हम daily एक chapter का बहुत detail में theory पूरी revise करेंगे उस पर based previous 10 years में CBSC की जो 10 years last 10 years के जो paper है उनमें उस chapter से जितने भी सवाल आए हैं वो सारे सवाल में हैं एक एक करके दिखाऊंगा और उस video के बाद आपको मिलेगा most probable questions that can come this year उसकी एक PDF वो PDF आप download कीजिए वो PDF डाउनलोड करने के बाँ उसको खुद से solve कीजिए क्योंकि next day यानि कल उस PDF के एक एक question का मैं discussion करूँगा और फिर अगला chapter पढ़ाऊंगा इस प्रकार से एक एक करके आपन सारे 14 chapters में पूरी theory कवर करेंगे last 10 years CBSC World में पूछे गए सारे सवाल कवर करेंगे और आपको हर chapter के बाद मिलेगा most probable question that can be asked अगर इसको हम पूरा कर लेते हैं last time में तो मैं guarantee देता हूँ कि आपके hundred out of hundred ही आएंगे एक number भी ऐसा कोई सावाल नहीं बनेगा कि आपको एक number भी कहीं कट जाए thank you thank you Erwin sir और आपने बहुत सरल भाशाम में engineer बनना चाहते हैं और अपना dream ITN के form में देखना चाहरे हैं वो even हमारा boost जो कि मैंने आपको बता है next जो हमारा phase है वो 25th of Feb को है उसका form ज़रूर बरें और 10th के लिए आपके जो upcoming boards के लिए बंसल family के और से आपको बहुत सारा आशरवाद बहुत सारा प्यार All the best Thank you all of you for listening us Thank you Radha Radha Jai Shri Krishna